हेलो फ्रेंड्स अगेन वेल्कम बैक टो माइय यूटूब चैनल पेडी टैक मैं अगर आपने मेरा कल वाला लेक्चर नहीं देखा है तो आप इससे पहले एक बार वो लेक्चर देख लीजी क्योंकि कल वाले lecture में हमने group isomorphism की definition discuss की है उससे पहले जो lectures हमने लिए है वहाँ पे हमने group homomorphism की definitions की है ठीक है तो कल जब lecture हमने कल lecture का जब हमने end किया था तो lecture की end में मैंने आपको कुछ question दिये थे solve करने के लिए अगर आपने कर लिए है तो अच्छी बात है अगर आपसे नहीं भी हुए है तो हम आज उनको discuss करेंगे ऐसी ही हम हर एक lecture के end में आपको question देंगे ठीक है practice के लिए पहले आप उनको try करना अगर आपसे नहीं होते है then next lecture में हम उनको discuss करेंगे तो आप वहाँ पी देख सकते है ठीक है तो यहाँ पे देखिए आज का जो आपका lecture है आज हम यहाँ पी discuss करने वाले हैं कल हमने जो problems आपको दी थी उन ही को ठीक है तो first ही आपके पास जो problem है क्या है U10 and Z4 are isomorphic अगर आपको अभी तक यह नहीं पता कि isomorphic होता क्या है तो आप मेरा पहले कल वाला lecture देख लीजिए ठीक है उसके बाद ही आप यहाँ पे यह question देखिएगा कि isomorphic हम कैसे proof करते हैं अगर group isomorphism की बात होती है then हम क्या property यूज करते हैं कि हम वहाँ पे isomorphism proof करते हैं ठीक है तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले तो U10 and Z4 ठीक है इनको isomorphic proof करने से पहले हम यहाँ पे एक result proof करेंगे जो की हम इसी question में यूज करने वाले हैं अब result आपके पास क्या है Any finite cyclic group of order N देखिए कल वाले lecture में हमने आपका isomorphic होता है ZN की ठीक है मान लीजिए आपके पास कोई भी एक group है ठीक है हमने यहाँ पे assume कर लिया कि जो G आपके पास है क्या है एक finite cyclic group है ठीक है हमने यहाँ पे मान लिया कि जो G आपके पास वो एक finite cyclic group है किस order का of order N तो यहाँ पे इसने क्या कहा है कि जो G आपका होगा यह आपका isomorphic होगा किसके ZN की ठीक है तो यहाँ पे हम एक mapping define करते हैं सबसे पहले तो phi as G कहा से कहा तक from G to ZN and defined as कैसे define करोगे defined as ak goes to k mode N ठीक है जब हमने infinite cyclic की बात की थी तो वहाँ पे हमने कैसे define की थी mapping ak goes to k ठीक है अब यहाँ पे k mode N हमने क्योंकि यहाँ है क्योंकि जो यह आपके पास ZN है यह आपका group बनाता है under addition modulo N ठीक है तो इसी लिए हमने mapping इसी type से define की है यहाँ पे कि जो की आपका group का operation given है ठीक है हमने mapping define कर ली है अब देखिए यहाँ पे सबसे पहली आपकी जो property होती है जब हम proof करते है तो सबसे first आपकी property होती है homomorphism homomorphism तो homomorphism में हम क्या करते है हमें यहाँ पे क्या proof करना पड़ेगा homomorphism के लिए phi of सबसे पहले आप यहाँ पे कोई भी to arbitrary element ले लिजिए domain से ठीक है let a and b in g ठीक है अगर यह g से है ठीक है अब हमने यहाँ पे क्या माना है g आपके पास क्या है cyclic है तो कोई ने कोई इसका generator भी होगा तो जो g आपके पास है हमने मान लिया g is generated by a ठीक है तो अगर हमने a और b element g से लिया है तो यह element किस type का होगा आपका जो a element आपका होगा वो a raised to the power k कुछ इस type से होगा and b जो आपका element होगा say this is k1 and b element आपका हो जाएगा a raised to the power k2 and where k1 और k2 जो आपके होगे वो कहां से विलोंग करेंगे set of integer से ठीक है तो अगर मैं यहाँ पे a mapping apply करूँ तो यह आपके पास क्या होगा 5 a into b यनिकी 5 a raised to the power k1 into a raised to the power k2 यनिकी 5 a raised to the power k1 plus k2 अब mapping किस type से defined है यहाँ पे क्या आजाएगा is k1 plus k2 mode of n and can be written as k1 mode n अब हम इसको क्या लिख सकते है 5 a raised to the power k1 plus 5 a raised to the power k2 ठीक है तो यह आपके पास क्या हो गया अब हमें पता है कि जो z n आपके पास है group under addition modulo n है तो यहाँ पे आपके पास जो homomorphism property है वो satisfy हो जाती है ठीक है second हमें क्या proof करना है यहाँ पे 5 is 1 1 ठीक है second हमें यहाँ पे proof करना है 1 1 अब 1 1 के लिए आप यहाँ पे क्या करोगे कोई भी 2 arbitrary element आप ले लीजिए ठीक है आप कोई भी 2 arbitrary element ले लीजिए let a raised to the power k1 and a raised to the power k2 क्योंकि इसी type के element होंगे आपके g में ठीक है अब हमने मान लिया तो हमें क्या proof करना होता है कि different element के corresponding different image हमें वहाँ पे मिलती है तो हमने यहाँ पे assume कर लिया कि आपके पास जो image है वो दोनों different है इन elements के corresponding ठीक है now let 5 a raised to the power k1 is not sorry हम equal मान के चल लेते हैं तो हम इन elements को equal दिखा देंगे 5 a raised to the power k2 अब हमने mapping किस टाइप से define की है तो यह आ जाएगा k1 mode of n is equal to k2 mode of n तो यह आपके पास क्या हो जाएगा k1 minus k2 mode of n is equal to 0 अब यहाँ पे एक चीज देखिएगा अब हमें यहाँ पे पता है कि जो order of a है वो आपके पास क्या है n है this implies इसका मतलब क्या है a raised to the power n करूँ तो यहाँ पे आपके पास क्या आएगा क्या आएगा अगर मैं a raised to the power n करूँ तो बोलिए जल्दी से identity element आ जाएगा ठीक है अब यहाँ पे देखिए इसका मतलब क्या है कि k1 minus k2 mode n is equal to 0 यानि कि जो n है वो completely k1 minus k2 को divide करता है remainder इसका 0 आजाएगा इसका मतलब यही है कि जो n है आपका वो k1 minus k2 को divide करता है ठीक है और जो a का order है वो आपका क्या है n है तो हम यहाँ से यह चीज़ बोल सकते हैं कि a raised to the power k1 minus k2 जो होगा वो आपके पास क्या हो जाएगा क्या होगा यहाँ से a raised to the power k1 minus k2 0 हो जाएगा है ना यही होगा वो लिजल दी से क्योंकि देखिए जो z n आपके पास है वो under addition group बनाता है sorry जो आपके पास z n है वो आपके पास under addition modulo n group बनाता है है ना तो उसकी जो identity होगी वो आपकी 0 होगी तो यहाँ से जो a raised to the power k1 minus k2 जो है वो क्या हो जाएगा 0 ओके है ना यहाँ तक ठीक है यहाँ तक कोई problem नहीं है है ना ओके ऐसे लिख सकते हैं इसको कोई issue तो नहीं है तो यहाँ से आपके पास क्या जाएगा a raised to the power k1 is equal to a raised to the power k2 हमें यही शोग करना था ठीक है हम image से में लेके चले थे तो दोनों elements भी हमने यहाँ पे equal proof कर दिये ठीक है और जो a आपके पास है उसका order n है finite ही है यह और k1 और k2 आपके कहां से belong करते हैं set of integer से k1 और k2 जो है आपके वो कहां से belong करते हैं set of integer से है ना चले अब थार्ड आपके पास जो है आपको क्या proof करना है on to on to के लिए हम क्या करते हैं जो आपके पास को domain है वहाँ से हम एक element लेते हैं let x be in zn ठीक है अब हमें यहाँ पे domain में एक element find out करना है x के corresponding जो कि इसकी एक pre image मिले है ना है ना now now we must find y in g such that कि जब हम phi of y करें तो आपके पास क्या आना चाहिए यहाँ पर x है ना यही आना चाहिए ठीक है ओके तो यहाँ से यह आपका क्या होगा phi of y अगर हमने y g से लिया है ठीक है तो देखिए यहाँ पर आपके पास क्या हो जाएगा phi y आपका किस टाइप का होगा a raised to the power x टाइप का होगा ठीक है तो यह आपका क्या हो जाएगा x mode n is equal to x और जो x आपका element है वो कहां से है z n से ही है अगर हमने mode n अप्लाई भी कर दिया तो वो क्या है x में ही जाने वाला है sorry z n में ही जाने वाला है है ना अगर हम mode n अप्लाई भी कर देंगे तो यह element जो आपका होगा यह z n में ही होगा देखे मेरा कहने का मतलव शिरफ इतना है कि z n से आप कोई भी element ले लीजिए हमेशा उसके corresponding आपको g में एक element पक्का मिलेगा अगर आप चाहो तो कोई arbitrary यहाँ पे ले भी सकते है कोई finite cyclic group आप ले लीजिए तो वो हमेशा क्या होगा आईसो मोर्फिक होगा किसके z n के जब आप मान लीजिए आपने एक finite cyclic group लिया है of order 5 का तो वो आपका आईसो मोर्फिक होगा किसके z 5 के तो वहाँ से आप find out भी कर सकते हैं तो यहाँ पे homomorphism one one and on two यह सारी की सारी properties satisfy करता है ठीक है तो यहाँ से आपके पास क्या हो जाएगा तो इसी का use हम करने वाले हैं अपने question में अब question देखी क्या है U10 and Z4 are isomorphic चलिए देख लेते हैं question में आपके पास क्या है एक आपको given है U10 अब यह जो U10 है यह आपका group बनाता है group under multiplication modulo 10 ठीक है और एक और मैं आपको बता दूँ कि जो U10 आपके पास है यह एक finite cyclic group है finite cyclic group है ठीक है और कितनी order का होगा वो हम देख लेते हैं इसमें जो elements आपके होंगे वो क्या होंगे यहाँ पे आपके होने वाले हैं less than and co prime to 10 तो 1 आ जाएगा 3 यहाँ पे आएगा उसके बाद 7 आएगा उसके बाद यहाँ पे 9 आएगा तो यहाँ से जो order of U10 हो गया वो आपका हो गया यहाँ से 4 ठीक है और इसका जो generator यहाँ पे होने वाला है एक इसका generator होगा यहाँ पे 3 and एक generator आपका यहाँ पे होगा I think 7 आप देख लीजिएगा generator आपका यहाँ पे 3 है ठीक है एक तो अब यहाँ पे देखिए हमने आप जो result किया है ठीक है अब हम उसी result का यूज़ हम करने वाले है now by अबो result U10 is isomorphic to Z4 क्योंकि जो U10 आपके पास है उसका order कितना है 4 है ठीक है अब यह किस type से define होगी mapping कि मान लीजिए जो U10 है यह आपका है generated by A ठीक है then A raised to the power K 10 to K mode 4 ठीक है तो यहाँ से हम easily find out कर पाएंगी इसकी तीनों की तीनों properties and U10 आपका क्या होगा isomorphic to Z4 होगा अब यहाँ पे एक चीज़ देखिए जो U10 है इसका generated यहाँ पे क्या है 3 तो यहाँ पे जो elements आपके आने वाले हैं अगर हम इसको थोड़ा open करें तो यह आपका हो जाएगा 3 raised to the power 1 3 3 raised to the power 2 3 raised to the power 3 तो यह 27 and divide करेंगे 3 से तो कितना बचेगा 7 अब 3 raised to the power 4 तो यह हो जाएगा 81 and 10 से divide करेंगे तो 1 तो यह elements यहाँ पे आने वाले हैं तो अब देखिए यहाँ पे जब हम mapping define करते हैं तो यह क्या कहा है 5 a raised to the power k अब यहाँ पे जाएटर आपके पास क्या है 3 है तो हम यहाँ पे easily mapping define कर पाएगे 3 raised to the power k is equal to k mode 4 तो यहाँ पे देखिए जो Z4 आपके पास है Z4 को define कर लेजिए Z4 आपका अंटर एडिशन ग्रूप बनाता है तो यह आएगा 0, 1, 2, and 3 ठीक है चलिए अब हम इसको थोड़ा simplify कर लेते हैं यहाँ से आपके पास क्या बनेगा 5 3 raised to the power 1 करेंगे तो यहाँ पे क्या आएगा 1, mode 4 तो यह आपका आजाएगा 1 अब यहाँ पे अगर मैं 5 3 raised to the power 2 करूँ तो यह आपका आएगा 2 mode 4 तो यह आपका 2 आगया 5, 3 raised to the power 3 करूँगी तो यह आएगा 3 mode 4 तो यह यहाँ से आपका क्या आजाएगा 3 and similarly 5 3 raised to the power 4 अगर मैं करूँ तो यह आएगा 4 mode 4 तो यह आपका आजाएगा यहाँ से 0 ठीक है तो अब देखिए हर एक element के corresponding हमें image मिलती है and co domain के हर एक element के corresponding हमें यहाँ पे एक free image मिल जाएगी तो यहाँ पे सारी की सारी properties satisfy होंगी तो हम यहाँ पे easily बोल सकते हैं कि जो U10 आपका होगा U10 जो आपका होगा वो क्या हो जाएगा isomorphic to Z4 ठीक है तो यहाँ पे अगर आप by figure भी देखना चाहो तो यहाँ पे हमने क्या किया है अगर आप by figure देखना चाहो तो देख लीजिए देखिए हम यहाँ पे एक अलग से एक page ले लेते हैं और यहाँ पे देखिए एक आपके पास क्या है domain है ठीक है एंड एक आपके पास यहाँ पे है codomain और domain आपके पास क्या है यहाँ पे U10 है and codomain आपके पास क्या है Z4 है वैसे तो आप simple बोल सकते थे कि जो u10 है वो isomorphic होगा कि इसके z4 की है जैसे हमने एक result किया अब हमने बस ये proof किया कि कैसे होगा इसके बीच में mapping define की है 5 ठीक है तो यहाँ पे देखिए u10 के अंदर जो elements है वो क्या क्या है u10 के अंदर elements है आपके 1 है 3 है 7 है and 9 है यहाँ पे है 0 1 2 and 3 अब जो आपका 1 है 1 की जो image है वो क्या है यहाँ पे चेक किजिए देखिए हमने क्या किया था 3 raise to the power 1 क्या आया है 3 3 raise to the power 2 आपका क्या आया है 9 3 raise to the power 3 क्या आया है 7 and 3 raise to the power 4 क्या आया है 1 तो अब यह है 1 है ना 3 raise to the power 4 तो इसकी जो image आई है वो आपकी आई है 0 है ना उसके बाद है 3 तो 3 आपका यह है और इसकी image क्या आई है आपकी 3 की image आई है 3 है ना 3 की क्या आई है 3 raise to the power 1 तो यह आईगी 1 ओके ऐसे ही 7 7 आपका यहाँ पे है देन 3 raise to the power 3 तो इसकी आईगी 3 और 9 आपका यहाँ पे है देन इसकी image जो बनेगी आपकी 9 की हो जाएगी 2 ठीक है तो यहाँ पे यह मैपिंग आपकी हुई है यहाँ पे देख भी लेते हैं एक बार 7 के corresponding आपका क्या आया है 3 हाँ ठीक है ओके तो यह मैपिंग है अब यहाँ पे देखो figure से आप इसली देख सकते हैं homomorphism property satisfy करता है 1 1 भी है on 2 भी है तो यहाँ पे जो u10 और z4 है यह क्या हो जाएगा isomorphism होगा ठीक है ओके आप ऐसे इस result का direct यूज कर सकते हैं जब भी एक्जाम में पूछा जाता है बढ़ याद रखेगा यह cyclic के लिए है सिरफ ओके यह सिरफ और सिरफ cyclic के लिए है non cyclic के लिए यह result नहीं है ठीक है तो यहाँ पे हमने 2 result देखे है क्या क्या है important result star आप लगा लेजिए every infinite cyclic group is isomorphic 2 z ओके और defined कैसे करते हैं a k 10 to k ठीक है अब second है every finite cyclic group is every finite cyclic group अगर finite है तो order भी होगा every finite cyclic group of order n is isomorphic 2 is isomorphic 2 z n ओके और defined कैसे करेंगे इसको a k 10 to k mode ठीक है ओके चलिए next question देख लेते हैं क्या है next है आपकी problem number fourth there is no isomorphism from q plus to q star अब यहाँ पे जो यह q है यह आपका set of rational numbers है under addition यह group बनाता है q star आपका q star भी set of rational numbers है बट यह जो है आपका यह under multiplication group बनाता है इसने जो phi है कुछ ही इस type से define किया है q to q star ठीक है यहनि कि हम ऐसे बोल सकते है phi of a plus b जो होगा वो आपका यहाँ पे phi of a plus b जो आपका होगा क्या आना चाहिए phi of a dot phi of b यह आना चाहिए तो इसने कहा है कि q और q star के बीच में कोई isomorphism नहीं है ठीक है चलिए हम देख लेते हैं इसको कैसे देखोगे हम अगर यहाँ पे एक mapping define करके चलें defined as phi of a is equal to minus 1 ठीक है a आपका जो है वो कहां से है q से तो अब देखिए जो q of a है इसको हम कैसे लिख सकते हैं हमने माल लिया कि जो a की image है वो minus 1 है तो हम देख लेते हैं देखिए अब इस type से define है तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं 1 by 2 a plus 1 by 2 a और यह आपका क्या हो जाएगा phi of 1 by 2 a dot phi of 1 by 2 a ठीक है तो यहां से क्या आएगा यहां से यह आपके पास क्या आजाएगा phi of 1 by 2 a तो यह आपका हो गया phi of 1 by 2 a whole square क्या यह possible है क्या यह possible है देखिए यहां से यह आपके पास क्या था phi of a और यह आपका किसके equal था minus 1 के क्या कभी भी किसी number का square आपका minus 1 के equal आ सकता है, नहीं, not possible, ओके, ये कभी भी नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे आपका क्या है square है, और इदर आपकी क्या है, negative terms है, यह हमेशा positive रहेगी, यह हमेशा क्या है negative है, तो यहाँ पे यह property ही satisfy नहीं करती, ठीक है, यहाँ पे यह property ही satisfy नहीं करती, जो आपकी यह homomorphism वाली है ठीक है तो यहां पे कोई isomorphism नहीं बनती ठीक है हो जाएगा चलिए अब नेक्स्ट देख लीजिए प्रोग्लम नंबर फिफ्थ क्या है आपके पास लेटर जी इस इक्वल टू एसल टू आर अभी एसल टू आर क्या है सब्सक्राइर गूप है और किस टाइप की रगी कर्म्हेंर होता थे कंड्रेंटि मेंट करोद म्हेंट प्रिकष दिया हुई है जर्जी अ है और एप्र्य मेट्र zurd-ıg मैट्रीक्स लीजिस ने क्या लिया है ये ऐस ने कीतन लिया है किaur ठीक है, ओके, then we can define a mapping from G to G itself by 5MA, इसने एक mapping define की है, किस type से, कि 5 from G to G, और G आपका कहां से है, G आपका क्या है, SL to R है, ठीक है, and defined as, defined as, phi MA is equal to MAM inverse, तो हमें यहाँ पर प्रूफ करना है, कि जो phi M है, वो क्या है, isomorphism, तो first ही हम यहाँ पर देख लेते हैं, क्या यह homomorphism property को satisfy करेगा, homomorphism, ओके, चलिए, homomorphism के लिए क्या करोगे, सबसे पहले यहाँ पर दो matrix ले लिजिए, यहाँ से, let A and B, let A and B, two arbitrary matrix, हमने यहाँ से ले लिजिए, ठीक है, तो अब देखिए, phi MA plus B, यह आपके पास क्या आएगा, M, A plus B, M inverse, ओके, तो यहाँ से, आपके पास क्या होगा, एक मिनट, ओके, हमने यहाँ पर A plus B नहीं करना था, एक मिनट रुख जाएए, होमोमोर्फिजम प्रोपर्टी सैटिस्फाई करवानी है, spatial linear group है न, तो अब देखिए, यहाँ से क्या आएगा, phi of AB, यह आपका हो जाएगा, M, A, B, M, inverse, तो यहाँ से होगा, M, A, M, A, यहाँ पर हम कर लेते हैं, M, M, inverse, ठीक है, क्योंकि, इसका कोई fact ने पढ़ने वाला, वैसे भी यह identity है, है न, तो यह क्या हो जाएगा, M, M, inverse, sorry, तो यहाँ से आपका होगा, M, A, तो इसको हम लिख सकते हैं, M, inverse, और यह आपका क्या हो जाएगा, एक मिनट, यहाँ पर यह B भी तो है न, ठीक है, तो यह आपका क्या होगा, यहाँ से, M, B, M, inverse, और यह हो जाएगा, 5 of A, and 5 of B, ठीक है, एक मिनट रुक जाएगा, तो होमोमोर्फिजम प्रोपर्टी आपकी सैटिस्पाई होती है, next हम 1, 1 देख लेते हैं, ओके, हमने, A और भी दो मैट्रिक्स ले ली, ठीक है, तो हम यहाँ पर जिम करके चल रहें, 5 M A is equal to 5 M B, तो यह आपका क्या हो जाएगा, M A, M inverse is equal to M B, M inverse, ठीक है, तो अगर हम यहाँ पर left cancellation ला लगाएं, तो यह हो जाएगा, A, M inverse, B, M inverse, ठीक है, यह आपका कहाँ से आया है, by, left, cancellation, ला, ओके, ऐसे ही right cancellation ला लगा दीजिए, तो यह होगा, A is equal to B, by, right, cancellation, ला, ठीक है, तो वन वन प्रोपर्टी सैटिस्वाई होती है, आप on to देखी कैसे करोगे, अन्टू कैसे करोगे, let, A हमने एक matrix ले ली, कहाँ से, G, को domain से, ठीक है, then, we must find, B, B, in, G, यानि की, domain में से, हमें एक, we find out करनी है, so is that, क्या आना चाहिए, कि जब हम phi of B करें, तो वो आपके पास क्या आए, A, ठीक है, तो phi of B means, यहाँ पे क्या होगा, M, B, M inverse is equal to A, तो यहाँ से, आपके पास क्या आजाएगा, M, आपके पास invertible matrix है, ठीक है, तो यहाँ से, हम ऐसे कर सकते हैं, कि, M inverse से, मल्टिपलाई कीजिए, तो यह होगा, B, M inverse is equal to, M inverse A, तो यहाँ से आपके पास क्या आजाएगा, B is equal to M inverse AM ठीक है तो अब जो आपके पास ये B है ये आपका domain के अंदर है ठीक है B आपका domain के अंदर है अब ये आप कैसे check करोगे कि ये आपका G के अंदर भी लोंग करता है चलिए हम देख लेते हैं कि जो आपके पास ये B आया है क्या ये G के अंदर होगा अब G के अंदर किस टाइप के elements है जिसका determinant 1 है ठीक है तो determinant आप निकाल के देखिए determinant of M inverse M क्या होगा यहाँ से determinant of M inverse into determinant of A into determinant of M ठीक है अब M का determinant 1 है तो M inverse का भी यहाँ पर ये 1 ही होगा 1 into 1 यहाँ पर ये 1 inverse कर सकते है into 1 तो ये आपके पास क्या आजाएगा 1 तो इसका मतलब है कि जो M inverse A M आपके पास है वो आपका G के अंदर है ठीक है तो यहाँ से यहाँ से आपके पास क्या आ गया ये 1 1 भी है 1 2 भी है homomorphism property को satisfy भी करता है this implies यहाँ से क्या आ जाएगा this implies 5 is isomorphism isomorphism from SL2R2 SL2R2 ठीक है हो जाएगा चल जाएगा अब next देखे क्या है problem number 6 आपके पास है find an isomorphism find an isomorphism from the group of integers under addition to the group of even integers under addition ठीक है तो हमें यहाँ पे isomorphism find out करनी है कहां से कहां तक यह बिल्कुल easy है 5 हमने यहाँ पे define कर लिया एक आपके पास क्या है set of integer under addition की ही बात की है और कहां तक है set of even integer को हमने यहाँ पे ऐसे denote कर दिया ठीक है 5 of z is equal to 2 z and z आपका कहां से भिलों करता है set of integer से खीक है चलिए first property आपके पास क्या है homomorphism देखिए अगर आपको lecture अच्छा लग रहा है तो आप प्लीज लाइक जरूर कर दीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए complete PDF आपको मिल जाएगी telegram अगर आप join कर लेते हैं वहाँ पे हम PDF भी share करते हैं हमारा whatsapp group है उसको join कर लीजिए वहाँ पर भी हम PDF share कर देते हैं हमारा app भी है वहाँ पर भी आपको free material ही मिलेगा अब देखिए homomorphism क्या है आपके पास अगर हम Z1 and Z2 two elements लेते हैं कहां से Z से तो यह आपके पास क्या होगा 5 Z1 plus Z2 is equal to 2 Z1 plus Z2 can be written as 2 Z1 plus 2 Z2 and this is 5 of Z1 plus 5 of Z2 तो homomorphism property satisfy करता है second आपके पास क्या है 1 1 ओके अब 1 1 देख लेते हैं 1 1 के लिए क्या करोगे आप 5 of Z1 is equal to 5 of Z2 आप मान के चलिए तो यहाँ से आपके पास क्या आएगा 2 Z1 is equal to 2 Z2 this implies यहाँ से आपके पास क्या आगया Z1 is equal to Z2 तो 1 1 प्रोपर्टिवी satisfy करता है next आपके पास क्या है on to अब on to के लिए देखिए now let Z1 in ZE को domain से एक arbitrary element आपने लिया है ठीक है तो इसके corresponding का आपको Z find out करना है then we must find Z in Z says that क्या ना चाहिए आपके पास 5 of Z is equal to Z1 5 of Z क्या है 2 Z is equal to Z1 तो Z आपके पास क्या आजाएगा Z1 by 2 अब यह जो Z है आपका यह आपका domain के अंदर भी लोंग करता है ठीक है domain के अंदर यह भी लोंग करता है अगर आप verify करना चाहो तो verify भी कर सकते हो जब आप 5 of Z करोगे अनकी 5 of Z1 by 2 करोगे तो Z1 ही आपके पास आने वाला है ठीक है तो यहां से आपके पास क्या आगया तीनों property satisfy करता है यहां की जो Z आपके पास है वो क्या हो जाएगा isomorphic 2 set of even integers ठीक है बिलकुल easy था चलिए next देखे क्या है एक बार इसको अच्छे से read कीजिए देखे यहां पे क्या कहा है show that the mapping A going to log of 10A is an isomorphism from R plus under multiplication to R under addition ठीक है यहां पे एक mapping define कीजिए सबसे पहले तो R plus जो है यह आपकी है under multiplication क्योंकि मैंने आपको बताया था कि जो set of real number है वो under multiplication group नहीं बनाता बात अगर हम positive real numbers ले लेते हैं तो वो under multiplication group बनाता है क्योंकि अगर आपने set of real number लिया देन हम zero के corresponding inverse find out नहीं कर पाएंगे under multiplication ठीक है तो इसलिए हम R को बोलते हैं कि जो R है वो group बनाता है under addition बट R plus अगर हम ले लेते हैं वो आपका under multiplication भी group बनाता है तो इसने जो mapping आपकी define की है कुछ ही type से की है ठीक है जो R plus यह आपका under multiplication group बनाता है and set of real number आपका under addition group बनाता है and defined as defined as phi of A is equal to log of 10 A ठीक है हमें प्रूफ करना है क्या यह isomorphism है first property क्या है homomorphism homomorphism तो यहाँ पर क्या करना है हमें प्रूफ करना पड़ेगा कि phi of A dot B क्योंकि आपके पास जो domain है under multiplication की बात की है तो A dot B ही आएगा यहाँ पर मैं सबसे पहले mention भी कर दो now let A and B in R plus ओके तो यहाँ से phi of A dot B क्या हैगा phi of A dot B log of 10 A dot B log A dot B आपका क्या होगा log 10 A plus log 10 B by logarithmic property तो यह आपके पास क्या हो जाएगा phi of A plus phi of B अब देखिए जो को domain है वो under addition आपका group मनाता है तो homomorphism property आपकी बिल्कुल सही है अब second आपके पास क्या है one one ठीक है तो one one के लिए क्या करोगे now now let suppose suppose phi of A is equal to phi of B तो phi of A क्या है log of 10 A is equal to log of 10 B then by logarithmic property यहां से क्या आजाएगा A is equal to B ठीक है यह आप देख सकते हैं यह property होती है log of 10 A is equal to log 10 B यह आपका क्या होता है A is equal to B तो one one property भी सैटिस्फाई होती है यहां पे आप on to check कर लेते हैं on to आपका क्या होगा now let हम को domain से एक element लेते हैं let A belongs to R set of real number से हमने एक A element लिया then we must find then we must find A element X in R plus सुस्थाइट क्या होना चाहिए कि जब हम phi of X करे तो वह आपके पास क्या आजाए A phi of X आपका क्या होगा log 10 X is equal to A ठीक है यह आपका क्या हो जाएगा log of 10 X is equal to A ठीक है तो यहां से क्या आएगा X is equal to E raised to the power A हो जाएगा ठीक है अब जो यह X is equal to E raised to the power A है exponential function हमेशा आपका क्या होता है positive होता है तो यह जो element आपका होगा यह एक positive real number होगा ठीक है यह जो आपका element होगा एक positive real number होगा तो domain की हर एक element के corresponding आपको एक परी image मिल जाएगी ठीक है तो अगर हम यह verify करना चाहें तो आप verify भी कर सकते हो कैसे करोगे verify कर लिजिए 5 of X यानि कि 5 of E raised to the power A यह क्या होगा 5 of E raised to the power A तो log of 10 E raised to the power A और यह आपके पास क्या आजाता है A ठीक है तो यह 1,2 भी है 1,1 भी है homomorphism property satisfy भी करता है तो यहाँ से क्या आजाएगा this implies R plus is isomorphic to R अब नेक्स्ट आपके पास यह आपके लिए है question practice first में क्या कहा है hint मैं आपको दे दूँगी यहाँ पे hint मिल जाएगा आपको अब पर आपको practice खुद करने है यह थीक है first में क्या कहा show that U8 is not isomorphic to U10 अब कैसे करोगे इसको U8 is not isomorphic to U10 देखिए U8 के हर एक element में क्या होता है एक खास बात है क्या है x square is equal to 1 होता है ठीक है U8 में एक खास बात क्या है कि x square is equal to 1 होता है ठीक है ओके आप करके भी देख सकते है अब U8 के अंदर किस type के elements आएंगे U8 के अंदर elements आएंगे आपके 1 3 5 and 7 ठीक है तो जब आप यहां पर 1 का square करोगे तो 1 आएगा 3 का square करोगे तो 1 आएगा 5 square करोगे तो 1 आएगा 7 square करोगे तो 1 आएगा यहां पर देख भी लिजिए 1 square 1 आने वाला है 3 square आपका 1 आएगा 5 square आपका 1 आएगा 7 square आपका 1 आएगा अब अगर मैं यहां से U10 से अगर मैं यहां से 9 element लो अगर मैं U10 से 9 element लो और इस पर मैं 5 अप्लाई करोँ तो यह आपके पास क्या आएगा U9 is equal to U can be written as U3 into 3 ठीक है तो यह under multiplication group बनाते हैं तो यहां से अब एक चीज़ देखिए अब यहां से आप क्या लिख सकते हैं यहां पर देखिए 5 3 into 3 तो यह आपका हो जाएगा 5 3 into 5 3 ठीक है तो 5 3 into 5 3 यह आपका क्या आजाएगा यह square होगा 5 3 into 5 3 यह आपका 1 ही आने वाला है क्योंकि मैंने क्या कहा देखिए जो यह element आपका होगा 5 3 यह कहां पर जाएगा U8 में और यह भी आपका कहां पर जाएगा U8 में ठीक है अगर मैं यहां पर इस टाइप से डिफाइन कर दो U10 to U8 है न तो यह आपका 1 आजाएगा ऐसे ही अगर मैं यहां पर 1 ले लूं तो यह आपका आजाएगा 5 of 1 into 1 तो यह हो जाएगा 5 1 into 5 1 square ही होगा 5 1 square तो यह भी आपका 1 आएगा अब एक चीज देखिए कि जो 5 9 है और 5 1 है यह दोनों तो equal आ गई but 9 is not equal to 1 है न तो यहां से 1 1 property ही satisfy नहीं होती तो जो U8 और U10 है यह आपके isomorphic नहीं होती ठीक है अगर आपके माइन में कुछ और idea हो तो आप वो भी बता सकते है ठीक है अब ऐसे ही second के लिए अगर मैं आपको hint दो यह तो मैंने करवा ही दिया second के लिए hint है U8 में भी सारे element इस type से होते है कि X square is equal to 1 हो U12 में भी इस type के element होते है कि X square is equal to 1 हो तो अब आपको यह proof करना है कि U8 और U12 कैसे isomorphic होंगे जो third आपके पास है यह बिल्कुल easy है ठीक है यह बिल्कुल easy है fourth मैंने करवा ही दिया ठीक है कि any finite cyclic group of order N is isomorphic to ZN ठीक है एक बार आपको भी proof करके देख लेना है है ना कर लोगे ना ठीक है कर लोगे अच्छा आपको एक और चीज प्रूफ करनी है यहाँ पे क्या इन दोनों के बीच में homomorphism बनती है U10 और U8 के बीच में क्योंकि मैंने यहाँ पे यह ऐसे separate करतो दिये क्या हम ऐसे कर सकते है ठीक है आपको एक यह चीज भी देखनी है क्या हम इनको ऐसे separate कर सकते है तो यह आपके लिए है question practice आपको जरूर करनी है ठीक है PDF आपको share कर दी जाएगी बट वीडियो आपको जरूर देखनी है क्योंकि कुछ लिखा हुआ है कुछ हम बोलते है PDF से ही बिल्कुल यह मत समझ लेना यहाँ पे complete solution है ठीक है तो thank you so much आप लाइक जरूर कर दीएगा ओके चैनल को subscribe कर दीजिएगा ओके ज़्यादा से ज़्यादा share कीजिए thank you so much